हेलो गाइज वेल्कम बैक टू माइन व्लॉग और आज मैं पहुंच चुक्यू कत्मा मेला गनेश मुझा के दिन तो आपको चलो एक्स्प्लोर कराती हो और मेले में भी आज और से मेला का तो ब्लॉग को इंट्रिक देखना ना भूले तो पार्किंग आपको लगाना पड़ेगा लिंग्रोड के पैस फिर आपको यहाँ से पैदल चलके जाना पड़ेगा क्यूंकि आगे पूरा रास्ता ब्लॉग किया वा था ओर लाइन से देख सकते हूँ यहां पे बहुत चीज़े खाने के इंट्रॉल लग चुके हैं बहु क्यूट क्यूट से चीजे भी थी और ये खाने को बहुत टेस्टी ये खाली मेले में ही आपको मिलेगा खाने के लिए आइस क्रीम इसको और भी क्या बोदा है याद लिया मुझे और ये कोबिट के बाद मैं फॉर्स टाइम जा रही हूं क्योंकि मैं टेली में थी तो मैं विजट नहीं कर पाई थी आगे बढ़ते चाहेगा बहुत ज्यादा क्राउड आते चाहेगा और यहां से हमारा इंट्री गेटर देख सकते हो तो फॉर्स जे आपको ज्यादा क्राउड ने दिखराबट बहुत क्राउड होते हैं यहां पर कि अगया है कि तो यहां पर सबसे पहले आपको मिलेगा बच्चे निंपी जूला जो लग चुका है यहां पर छोटे-चोटे ते तार्म वाले जूले और यहां पर बहुत साहरे चुटे-सारे बच्चे लोंगों जी तीवी जूले थे और बड़े लोगों लिखले बीटे बच्चे लोगे तो चल रहे तो यहां पर बहुत सारे सॉप उपन हुए नहीं है सारे अभी लगी रहे थे खाने पर निकले हर्चीज आ चुका था देख सकते गली में इस खाली आपको मिलेंगा और बन साइट खुला था और यह बहुत जालाम है था देख सकतो फॉस्टे भ आपको मिल जाएंगे बहुत सार घर के समान भी थे हैं यहां पर बहुत सुन्दर संदर से एरेंग था और फॉटे रूपीज में कोई भी समान लाई लो फॉटे रूपीज में ही था सारे बहुत अच्छे थे तो मैंने भी एक दो ले लिया और यहां पर यह ताटू बना वर्स्टे था और यह 10 दिन तक रहने वाला है वहना तो आप कभी विजट करो यार जूला कभी स्टार्ट करने वा नहीं तो मसकिल सहाँ चाहिए तो मैं जूला श्वाट ने क्या करो बोलते कर ला ना रहा हुँसे ऐसा करते कोई आसा करते हैं कोई बताओ जाब बिजती है में अपर तो यहां पर बहुत सारे श्रॉप थे पारिवादे और मोसी एवसे स Tucson कि जिए जा ने कि समय कि आ जद। क्यonक कुछ चुलक कि आए मेरी में सकता थहां मैं मैं प्रक्राणकिते जाना। मैं सब्कुती हैं पड़ियो चोटा भी मिस्पड़र में यहां पर बहुत सारे हर चीज के स्टॉल्स लगे वे थे खिलोना से लेकर हर बरतिन वरतिन हर चीज के स्टॉल्स थे तो बट मुझे लगा भूख तो मैं चल पड़ी खाने के लिए बट बहार निकल के मुझे दिखा यह पान बट मैंने बट मैं चल पड़ी खुला पर बैठने के लिए तो बहुत सारी लंगी लाइए लग चुकी थी तो तो मैंने वेट किया बहुत देर चल पर उसके जर सामने हैं तो मुझे बहुत टरना था अब बैठने मेरा मेरा हाट में तीजो चुका है तो जमशेपुर का सबसे बड़ बिजली जुला आपको कजमा मेला में ही मिलेगा बहुत ही बड़ा दर के आगी जीत हैं मॉन्टिंटी उपी क्या आना चाहिए तो फाइनीली मैं पिजली जुला पे बैठ चुकी और देख सकते हो नीचे रोड अभी उपर होड़ जाए और जादर लगने वाले हैं मुझे अरे तुझ आ रही है हूँ पीचो पीच हो पीचे पुरा हमारा गनीच पूछा था और यह देख सकते हो उपर से बिजली जुला के उपर से कितना सुन्दर दिख रहा है पूरा मेला चार साइट से बीच में पंडाल गनेज जी का और वो 360 वाला जुला बहुत ही डरावना मैं कभी ना बैट उसमें और मैं बीच में लिटक चुकी हूँ और मुझे बहुत ना लग रहा है यार पीच में जाकर रोग देते तब पकले मैं अब मेरा मेला घुमना खतम हो चुका और मैं जा रही हूँ आप झाड़ा आप बहुत मजा है आप जरूर विजिट करो पहले तो जूला नहीं खुला था बन लास्ट में खुल गया तो लास्टली मैं बिजली जूला पर बढ़ें बहुत मजा है सब सब बड़ा बिजुला था आप लोग ज़रूर विजिट करो भी ये दस दिन तक रहने वाल है मिलते हैं आपको नेक्स ब्लोग में टाता बाई बाई